हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में बिल्कुल ठीक होंगे। आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Cook with aaliya के किचन में। तो चलिए आज की एक और इंटरेस्टिंग recipe स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने ये देखिए तीन बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं और इन्हें अच्छे से हम कट कर लेंगे। ये देखिए इसी तरह से हमें इन्हें कट कर लेना है। सारे पीसेस मैं अभी आपको कर कर दिखाती हूँ। ये देखिए हमें जो आलू कटिंग करना है उसे इतना ही थिक रखना है। ये देखिए इतना ही मोटा रखना है हमें। और अभी हम इसके French Fries की तरह ये देखिए कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इन्हें कट कर लेंगे। सारे आलू मैं आपको इसी तरह से कटिंग कर कर दिखा देती हूँ। मैंने इसे किस तरह से कटिंग कर लिया है। ये देखिए, ये देखिए सारे पीसेस हमें लगभग एक ही साइज़ में चाहिए। ये देखिए अभी हमने इन्हें वॉश कर लेना है। एक छन्नी में डालकर हमने इन्हें वॉश कर लिया है, अच्छे से पोंछ लिया है एक कपड़े से। आप चाहें तो टिश्यू पेपर कपड़े से किसी भी क्लॉथ से इसे पोंछ सकते हैं। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी वगैरह नहीं रहना चाहिए। और अभी हम इन्हें एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए एक टीस्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे, एक टीस्पून हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखें आप इन्हें हाथों से या स्पून से नहीं मिक्स करें, आप इसे टॉस करते हुए मिक्स करें। ये देखिए इस तरह से मिक्स करिएगा जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए इसी तरह से टॉस करते हुए हमें इसे सब मिक्स कर लेना है। सारे मसाले जो हमने इसमें ऐड करे हैं, red chilli red chilli powder और नमक, दोनों चीज़ें अच्छे से आलूओं के साथ मिक्स हो गई हैं। तो अभी हम इन्हें साइड में रख लेते हैं और एक बाउल ले लेते हैं। और अभी हम इसमें ये देखिए तीन टेबल स्पून हम इसमें मैदा ऐड कर देंगे। इसमें भी हम नमक ऐड कर देंगे। दो चुटकी हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है। ऑरेंज वाला रेड फूड कलर ऐड कर देंगे हम इसमें। ये देखिए इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अभी हम इसमें पानी डालकर ये देखिए इसका एक बैटर बनाकर रेडी कर लेते हैं। ज़्यादा थिक और ज़्यादा लिक्विड ही हमें नहीं चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल हमें चाहिए। ये देखिए इस तरह से चाहिए हमें। और इसमें कलर भी बहुत ही बढ़िया आ गया है। तो अभी हम आलू जो हमने मैरिनेट कर कर रखे थे वो ले लेते हैं और ये सारा बैटर हम उसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमें सारा बैटर के साथ आलूओं को मिक्स कर देना है। बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से हम इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए और भी ज़्यादा टेस्टी और यम्मी बनेगा ये स्नैक्स जब आप इस तरह से बनाएंगे अपने घर में। ये देखिए अभी हमने सारे आलू अच्छे से मैरिनेट कर दिए हैं। अभी हम ब्रेड क्रम्स ले लेते हैं और इनमें इसे इस तरह से कोट करेंगे। ये देखिए ब्रेड क्रम्स में कोट करते रहेंगे, अच्छे से ब्रेड क्रम्स इसमें लग जाए। ये देखिए मैं इस तरह से लगाकर आपको दिखा रही हूँ। अभी हम गर्मा गर्म ऑयल में इसे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, सारे फ्राइज़ हम इसमें ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। अभी हम इसे दो से तीन मिनट तक छुएँगे नहीं, बिल्कुल भी स्पून वगैरह नहीं चलाएँगे इसमें। ये देखिए, बस हमें इन्हें सेट होने देना है। अभी अलट पलट बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम इसे, बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे। ये देखिए, ये खुद ही ऊपर आने लगेंगे, तभी हमें इन्हें चेक करना है। ये देखिए, आलू कच्चे हैं तो आलूओं को पकने में भी टाइम लगेगा, इसीलिए हमें मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ देना है बस कढ़ाई में ऐड करने के बाद। अभी ये देखिए, इनके ऊपर बहुत ही बढ़िया सा क्रिस्पी सा एक टेक्सचर आ चुका है, बहुत ही बढ़िया सा इन पे कलर आ चुका है। ये देखिए, बिल्कुल एकदम सुनहरा कलर। तो अभी हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं ऑयल से। ये देखिए, इस तरह से हम इन्हें ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। देखिए, कितने बेहतरीन बढ़िया से एकदम यमी से हमारे French fries, crispy French fries बनकर बिल्कुल रेडी हैं। अगर आप लोगों को हमारी आज की ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। प्लीज़ चैनल पर नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए जल्दी से अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, हमने इसे इस तरह से सर्व कर लिया है। अभी मैं आपको इसे टेस्ट कर कर दिखाती हूँ। ये देखिए, आप अपनी किसी भी फेवरेट डिप के साथ इसे सर्व कर सकते हैं और अपनी फैमिली के साथ बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए हम्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी, एकदम अंदर से मुलायम, बाहर से एकदम क्रिस्पी, बहुत ही बढ़िया से फिंगर French Fries हमारे बिल्कुल बनकर रेडी हैं। ये देखिए, एकदम क्रिस्पी से। अब आप लोग भी इस रेसिपी को जल्दी से ट्राई करिए, बनाकर अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करिए। और यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।